फ्रेंड्स, आजकल ऑटोमेशन का ज़माना चल रहा है, सारी चीज़ें ऑटोमेटेड हो चुकी हैं, ऑटोमेटेड हो रही हैं, स्मार्ट हो चुकी हैं, स्मार्ट हो रही हैं। इसीलिए आज आपके लिए मैं लेकर आया हूँ finery ब्रांड का एक three channel wifi smart switch. इसे आप अपने घर के, अपने रूम के, अपने ऑफिस के नॉर्मल स्विच बोर्ड में लगाकर उसे स्मार्ट स्विच बोर्ड में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसे आप एक एंड्रॉयड ऐप के थ्रू भी कंट्रोल कर सकते हैं, साथ ही साथ इसे आप Google Assistant और Alexa के थ्रू भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो चलिए पहले कर लेते हैं इसकी Unboxing, देख लेते हैं इसके बॉक्स में हमें क्या-क्या मिल जाता है, फिर इसका पूरा सेटअप भी मैं आपको करके दिखाऊंगा और इसको Alexa के थ्रू भी कंट्रोल करके दिखाऊंगा कि ये डिवाइस कैसी वर्क करती है, ये आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो मेरा नाम है आसिफ, आप देख रहे हैं technical show time. तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, finery ब्रांड का ये three channel wifi smart switch कुछ इस तरीके की बॉक्स पैकिंग में हमें मिल जाता है। यहाँ पर साइड में कुछ टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस इसकी मेंशन की गई हैं। ये 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वायरलेस नेटवर्क पे वर्क करता है। एंड्रॉयड और आईओएस दोनों ही डिवाइस के साथ में ये कंपेटेबल है। Maximum current 10 ampere and maximum power 2500 watt की यहाँ पर दी गई है, यानी कि तीनों चैनल पे टोटल मिलाकर आप इस पे 2500 वाट का लोड दे सकते हैं। लेकिन इसके साथ में एयर कंडीशन, गीजर और 16 एम्पियर वाले कोई भी इक्विपमेंट इसके साथ में कनेक्ट नहीं करना है। जो कम वोल्टेज है, लाइक एलईडी टीवी है या फिर एलईडी बल्ब है या फिर फैन है, तो जो छोटे मोटे आइटम है वही आप इसके साथ में कनेक्ट करें। यहाँ पर इसका एमआरपी 2499 रुपीज़ मेंशन किया गया है, लेकिन ये काफ़ी कम में अमेज़न पर आपको मिल जाएगा, 1399 रुपीज़ में ही मिल जाता है। यहाँ पर अमेज़न Alexa और Google Assistant मेंशन किया गया है, यानी कि Google Assistant और Alexa के साथ में ये कंपेटेबल है। यहाँ पर इसे बताया गया है कि यहाँ पर आप शेड्यूल ऑन ऑफ भी इसके साथ में कर सकते हैं। लास्ट पावर स्टेटस मेमोरी भी यहाँ पर दी गई है, मतलब आपका बल्ब ऑन है और लाइट चली जाती है तो जैसे ही लाइट वापस आएगी तो ये ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। और अगर आपका बल्ब ऑफ है और लाइट चली जाती है और लाइट दोबारा जब आती है तो बल्ब वो आपका ऑफ ही रहेगा। मतलब लास्ट में जो भी एक्टिविटी इस पे होती है तो उसको ये अपनी मेमोरी में रखता है। पावर कंजम्पशन मॉनिटरिंग भी इसमें दी गई है। तो चलिए इसको कर लेते हैं फटाफट से ओपन। तो इसके साथ में इसका एक हमें मैनुअल इसमें मिल जाता है और यहाँ पर पूरा जो डायग्राम है वो बनाकर बताया गया है कि किस तरीके से आपको इसको इंस्टॉल करना है। और ये मिल जाता है हमें इसमें main smart switch. Build quality इसकी काफ़ी बढ़िया है, एबीएस प्लास्टिक इसमें यूज़ की गई है। यहाँ पे एक एलईडी इंडिकेटर भी हमें मिल जाता है और एक यहाँ पर हमें इसका रीसेट का बटन भी मिल जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे तो पांच यहाँ पर होल दिए गए हैं जिसमें हमें अपने कनेक्शन करने हैं। यहाँ पर मेंशन किया गया है एन, यानी कि इसमें न्यूट्रल लाइन हमें देनी है, और यहाँ पर मेंशन किया गया है एल, यानी कि जो मेन लाइन है, जो फेज है, वो इसमें हमें देना है।
और यहाँ पर मेंशन किया गया है एल वन, एल टू और एल थ्री, यानी कि चैनल वन, चैनल टू और चैनल थ्री। तो थ्री चैनल ये स्मार्ट स्विच है। तो चलिए इसका पूरा सेटअप कर लेते हैं कि किस तरीके से आपको इसे इंस्टॉल करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने थ्री एलईडी बल्ब लगा लिए हैं आपको यहाँ पर चेक करके दिखाने के लिए, ताकि आप अच्छे से समझ पाएँ। इसमें यहाँ पर दो डायग्राम बताए गए हैं। तो एक तो डायग्राम यहाँ पे दिया गया है कि डायरेक्टली आप इन बल्ब को या फिर आप फैन को इस स्विच के साथ में कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन आप चाहते हैं कि इसके साथ में मैनुअल भी स्विच बोर्ड आपका रहे और स्मार्ट भी रहे, तो आप इसमें अपना जो नॉर्मल स्विच बोर्ड है उसके साथ में भी इसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको स्विच बोर्ड के साथ में इसका कनेक्शन करके दिखा देता हूँ, क्योंकि जनरली हमारे सभी घरों में ये स्विच बोर्ड लगे होते हैं, ताकि आप इसे उसके साथ में ही कनेक्ट कर पाएँ। तो मेरे पास में यहाँ पर एक ही प्लग है, तो इससे मैं जो है मेन लाइन ले लेता हूँ। तो इसमें जो ये येलो वाली वायर है तो ये न्यूट्रल वायर है और रेड वाली जो है वो लाइव या लाइन वायर है। तो इसको मैं यहाँ पर एल मेंशन किया गया है, तो रेड वायर को इसमें एल में यहाँ पर मैं कनेक्ट कर देता हूँ और उसको यहाँ से इस तरीके से हम टाइट कर देंगे। तो ये यहाँ पर कनेक्ट हो गई है। अब यहाँ पर जो न्यूट्रल वायर है वो यहाँ पर मैं कनेक्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो न्यूट्रल वायर है और जो फेज है वो मैंने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया है। अब यहाँ पर जो ये तीनों एलईडी बल्ब हैं इनकी भी जो न्यूट्रल लाइन है वो भी यहाँ पर सेम ही होने वाली है, वो तो आप लोग जानते ही हैं। और अगर आपको थोड़ी सी इसके बारे में नॉलेज ना हो तो फिर आप किसी जो इलेक्ट्रिशियन होते हैं तो उसकी हेल्प ले सकते हैं, वो ईजिली इसको कर सकते हैं। तो तीनों जो एलईडी बल्ब हैं इसकी जो न्यूट्रल लाइन है वो मैंने एक साथ में ही कनेक्ट कर दी है और एक और एक्स्ट्रा वायर यहाँ पर मैं इसमें ले रहा हूँ। तो अब यहाँ पर आप देखेंगे तो तीन मेरे पास में ये रेड वायर हैं जो कि इसकी लोड वायर हैं, और यहाँ पर मेरे पास में एक इसकी न्यूट्रल वायर है जो कि तीनों को मैंने यहाँ पर ऐड कर दी है और उस न्यूट्रल वायर को भी मुझे इस न्यूट्रल वायर के साथ में ही यहाँ पर कनेक्ट कर देना है। तो वो यहाँ पर इसके साथ में मैं कनेक्ट करूँगा। तो इसको फिर से कर देता हूँ यहाँ में कनेक्ट। तो अब हमें क्या करना है कि जो हमारा स्विच बोर्ड है तो उसमें हमें ये जो वायर है उसको यहाँ पर हमें इसमें कनेक्ट कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक एक वायर जो है मैंने तीनों यहाँ पर अलग अलग स्विच में कनेक्ट कर दी है। अब हमें क्या करना है कि यहाँ पर एक एक पॉइंट बच गया है तो यहाँ से हमें एक एक रेड वायर निकाल कर लानी है और फिर हमें वो यहाँ पर चैनल वन, चैनल टू और चैनल थ्री में कनेक्ट करनी है। तो यहाँ पे तीन छोटी छोटी रेड वायर मैंने ले ली हैं और वो यहाँ पर मुझे कनेक्ट करना है इस स्विच बोर्ड में। तो जो स्विच का हमारा दूसरा पॉइंट है तो उसमें हमें इसको कनेक्ट करना है। तो अब आप यहाँ पर समझ गए होंगे कि ये जो तीन बल्ब हैं इसकी जो हमारी न्यूट्रल वायर है वो हमने इसके साथ में डायरेक्टली कनेक्ट कर दी है और इसकी जो एक एक रेड वायर थी उसको हमने इस स्विच बोर्ड में कनेक्ट कर दिया एक पॉइंट में इस स्विच के, और दूसरा जो है हम यहाँ से हम तीन हमने वायर इसकी निकाल ली और वो हमें इसमें लोड में आप कनेक्ट कर देनी है। तो ये हमने एल थ्री कनेक्ट कर दी है। अब कर देते हैं हम एल टू कनेक्ट।
एल वन कनेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ पर जो हमारे कनेक्शन है वो कंप्लीट हो चुके हैं। अब इसको हम इस तरीके से रख लेते हैं। तो अब यहाँ पर मैं मेन लाइन को ऑन कर देता हूँ। तो यहाँ पे एक लाइट ब्लिंक कर रही है और देखेंगे तो तीनों जो बल्ब हैं यहाँ पे ऑन हो गए हैं, यानी कि ये जो सिस्टम है वो पूरा ठीक तरीके से कनेक्ट हो गया है। अब देखेंगे तो इससे हम बंद कर सकते हैं। तो जो मैनुअल स्विच का कनेक्शन है वो भी हमारे यहाँ पे ठीक चल रहा है। तो ये यहाँ पर एकदम परफेक्टली वर्क कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है इसका कनेक्शन वगैरह पूरे हो चुके हैं। अब चलिए इसके ऐप को हम डाउनलोड कर लेते हैं। तो प्ले स्टोर में हमें जाना होगा और यहाँ पर सी टाइम के नाम से इसकी ऐप आती है, सी टाइम स्मार्ट ऐप। इसको कर लेते हैं इंस्टॉल। तो यहाँ पर ये ऐप इंस्टॉल हो चुकी है, इसको कर लेते हैं ओपन। अब इसमें हमें करना होगा रजिस्टर। तो किसी भी ईमेल आईडी से आप इसमें रजिस्टर कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं ईमेल आईडी अपना कोई भी डाल देता हूँ। तो यहाँ पर ये डिवाइस लोकेशन हमें अलाउ करनी है, फ़ोटो मीडिया फाइल डिनाई कर देना है। अब यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है ऐड स्मार्ट होम डिवाइस, इस पर क्लिक कर देते हैं। स्मार्ट स्विच पे हमें यहाँ पर क्लिक करना होगा। तो ये आ रहा है स्विच, Wifi smart switch. यहाँ पर हमें अपना वाईफाई नेटवर्क डालना होगा और इसको कर देते हैं कॉन्फ़िगर सिग्नल। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये सक्सेस हो चुका है और यहाँ पर स्विच का यहाँ पर नाम आ गया है। इसको कर देते हैं यहाँ से फिनिश। अब इसको हम क्लिक कर देते हैं और इसको क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो तीनों चैनल हमारे शो कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो बड़ा वाला बटन दिया गया है तो इस बटन से हम तीनों बल्ब को एक साथ ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं, और सिंगल सिंगल भी यहाँ से हम कर सकते हैं। तो चैनल वन, चैनल टू और चैनल थ्री, और एक साथ फिर यहाँ से ऑफ कर सकते हैं। तो ये इसका इस तरीके से ऐप के थ्रू कंट्रोल किया जाता है। और यहाँ पर इसमें टाइमिंग भी दी गई है। तो यहाँ पर आप जो है टाइमिंग को शेड्यूल कर सकते हैं, उसके हिसाब से यहाँ पर ये ऑन ऑफ हो सकता है। ओवरलोड प्रोटेक्शन भी इसमें दी गई है। और यहाँ पर जो स्विच है उसके आप नाम यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। पावर ऑन स्विच स्टेटस में हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो ये लास्ट वाला ऑप्शन है, power on keeps the last switch state, तो इसको हमें क्लिक कर देना है और इसको कर देना है सेव। तो ये जो लास्ट मेमोरी है वो अपनी यहाँ पर करता रहेगा। तो यहाँ पर मैंने अभी इसको कर दिया है और जैसे कि मैं यहाँ पर सारी लाइटें जो है वो ऑन कर देता हूँ और जो मेन लाइट को अगर बंद करता हूँ तो आप देखेंगे ये सब कुछ बंद हो गया है और लाइट जैसे ही दोबारा वापस आएगी तो ये ऑटोमेटिक जो बल्ब है वो फिर से ऑन हो जाएंगे। और अगर मैंने यहाँ पर तीनों बल्ब को ऑफ किया हुआ है और लाइट चली जाती है, फिर से लाइट वापस आती है, तो ये जो बल्ब है वो यहाँ पर ऑन नहीं होंगे। तो जो लास्ट मेमोरी होती है वो इसको कैप्चर करके ये रखता है।
अब जैसे कि सारी लाइट को मैंने यहाँ पर ऑन कर दिया है तो इस मैनुअल स्विच से भी हम इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। और हमने अगर यहाँ से तीनों बटन ऑफ कर दिए हैं तो हम यहाँ से इनको ऑन ऑफ नहीं कर सकते हैं, फिर इसका कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है। ये जो स्विच आपने लगाए हैं तो इनको आपको ऑन ही रखना पड़ेगा। बाई चांस इमरजेंसी में आप इसका यूज़ कर सकते हैं, इसको आप मैनुअल भी बना के रख सकते हैं। तो इस तरीके से इसे ऐप के थ्रू कंट्रोल किया जाता है। चलिए अब इसको Alexa के थ्रू कंट्रोल करके देखते हैं। तो यहाँ पर मोबाइल में जाना है अमेज़न Alexa की ऐप में, फिर क्लिक करना है यहाँ पर मोर पे, फिर जाना है स्किल एंड गेम्स में, यहाँ सर्च पे क्लिक करना है और यहाँ पर हमें सर्च करना है सी टाइम। यहाँ पर हमें सी टाइम शो हो रहा है तो इस पर क्लिक कर देते हैं। इसके बाद हमें करना है इनेबल टू यूज़। अब यहाँ पर हमें उस लॉगिन आईडी से लॉगिन करना है जो इसकी ऐप में हमने रजिस्टर किया था, तो वो लॉगिन आईडी मैं यहाँ पर डाल देता हूँ और इसको कर देते हैं authorise. C time has been successfully linked. तो यहाँ पर ये जो ऐप है वो लिंक्ड हो चुकी है। अब चलिए चलते हैं अमेज़न Alexa में और यहाँ पर जाते हैं डिवाइस पर और यहाँ करते हैं डिस्कवर डिवाइस। तो आप देखेंगे यहाँ पर जो है इसने सर्च करना शुरू कर दिया है डिवाइस को। इसको ये सर्च करेगी यहाँ पर फाइव डिवाइस डिस्कवर, इसको करते हैं क्लिक यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देखेंगे न्यू डिवाइस वन टू थ्री और यहाँ पर ये एस टी स्विच आ रहा है। तो ये जो डिवाइस है इसने यहाँ पर सर्च कर ली है। तो पहले यहाँ पर एस टी जो स्विच है तो इसको हम ऑन ऑफ करके देख लेते हैं। तो आप देखेंगे इससे ये जो वर्क कर रही है Alexa की ऐप से। अब जो एक एक नंबर है तो इसको हम इसका जो नेम है वो यहाँ से हम चेंज कर लेते हैं पहले। तो इसको कर देते हैं हम रूम वन, इसको करेंगे हम रूम टू और इसको करेंगे रूम थ्री। और जो एस टी स्विच है तो इसको कर देते हैं हम, इसका नाम चेंज करके स्मार्ट रूम। तो यहाँ पर Alexa के थ्रू भी से आप कंट्रोल कर सकते हैं। चलिए अब Alexa को हम कमांड देते हैं, वॉइस कमांड, और फिर देखते हैं कि ये ऑन ऑफ होता है या नहीं। Alexa smart room on, Alexa smart room off, Alexa room one on,
Okay. Okay. Okay.
Alexa room two on, Alexa room three on, Alexa smart room off.
Okay. Okay. Okay.
तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये Alexa के थ्रू भी परफेक्टली वर्क कर रही है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप इस स्मार्ट स्विच का यूज़ करके अपने नॉर्मल स्विच बोर्ड को स्मार्ट स्विच बोर्ड में कन्वर्ट कर सकते हैं। काफ़ी बढ़िया ये डिवाइस है। इसके साथ में जो मैनुअल दिया गया है, इस पर व्हाट्सएप नंबर दिया गया है। अगर आपको इसके कनेक्शन में कोई भी प्रॉब्लम आती है और डिवाइस में कोई प्रॉब्लम आती है तो आप इनके कस्टमर केयर पे बात कर सकते हैं। व्हाट्सएप पे आप इनको मैसेज भेज सकते हैं और काफ़ी रिस्पॉन्सिव है। पहले मैंने एक बार ये डिवाइस मंगाई थी तो कुछ एरर आ रहा था वो कनेक्शन का इसमें Alexa के साथ में, तो फ़ौरन मैंने इन्हें मैसेज किया था तो फ़ौरन ही वहाँ से मुझे रिप्लाई आ गया था और उन्होंने जो प्रॉब्लम थी वो फ़ौरन ही दूर कर दी थी। तो इनका जो कस्टमर केयर है वो भी काफ़ी रिस्पॉन्सिव है व्हाट्सएप पर, तो कोई भी प्रॉब्लम आपको आती है तो आप उस पर इनसे बात कर सकते हैं। वन थ्री डबल नाइन इसका प्राइस है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप उसे वहाँ से परचेज कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक और four channel smart wifi switch भी मंगाया हुआ है। ये एक रेट्रो फिटिंग स्टाइल में है, तो इसका भी वीडियो जल्दी मैं आपको बनाकर दिखाऊंगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। अगर आपने पहली बार हमारे चैनल पे विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं फ्रेंड किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।